हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे हिंदी यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है Indien Lernen. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Meesho Main Price Update कैसे करें सिंपल तरीके से। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपके प्रोडक्ट की जो लिस्टिंग होने के बाद प्राइस चेंज करनी होती है वो कैसे करना है, उसका सिंपल तरीका बताऊंगा। तो ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं बता देता हूं कि price update करने के लिए आपके पास कौन-कौन सी चीज़ें होनी चाहिए, कौन-कौन से डेटा आपको प्रिपेयर करने पड़ेंगे। तो नंबर वन, कैटलॉग आईडी आपके पास होनी चाहिए। नंबर टू, प्रोडक्ट आईडी होनी चाहिए। नंबर थ्री, एग्जिस्टिंग प्राइस आपके पास होनी चाहिए जो जिस प्रोडक्ट की आप प्राइस चेंज करने वाले हैं। नंबर फोर, न्यू प्राइस, जो भी आपको नई प्राइस अपडेट करनी है वो आपको एंटर करके रखना है एक एक्सेल सीट में। मैं आपको आगे बताने वाला हूं कैसे करना है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको कर देना है meesho supplier पैनल पे लॉगिन। उसके बाद लेफ्ट हैंड साइड में आपको इन्वेंट्री टैब दिखाई देगा, वहां पे आप जाकर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आएगा third option, bulk stock update and download the file. जी हाँ दोस्तों, जैसे आप वहाँ पे क्लिक करेंगे ना इन्वेंट्री पे, तो लेफ्ट हैंड साइड में आपको ये बल्क स्टॉक अपडेट का आ, दिखाई देगा, वहीं पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो डाउनलोड का ऑप्शन आ, दिखाई देगा, वहीं से डाउनलोड कर देनी है टेम्पलेट फाइल। ये इसलिए क्योंकि यहाँ से आपको प्रोडक्ट आईडी और कैटलॉग आईडी इस एक्सेल सीट से आपको मिलेगा, इसलिए आपको डाउनलोड करना है। तो चलिए दोस्तों, हम डायरेक्टली अब लाइव प्रोसेस देखते हैं एक्सेल सीट में कैसे आपको फॉर्मेट बनाना है। तो चलिए दोस्तों, हम डायरेक्टली जो फाइल हमने डाउनलोड की थी उसे हम पहले ओपन कर लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये फाइल ओपन हो चुकी है। उसमें क्या करना है, सबसे पहले आपको एनेबल एडिटिंग कर देना है। उसके बाद ये जो डेटा है ना पूरा कंट्रोल ए करके कंट्रोल सी कर देना है, ताकि सिलेक्ट ऑल होके सारा का सारा कॉपी हो जाएगा। ये क्यों करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि इसमें देखिए दोस्तों डी के बाद डायरेक्टली एफ कॉलम दिखाई दे रहा है आपको। ये ई ई कॉलम हाइड है ऑटोमेटिकली। इसमें कुछ कॉलम है जो, क्योंकि ये प्रोडक्ट की सीड होती है तो इसमें दो तीन कॉलम हाइड होती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ई कॉलम हाइड है और यहाँ पे आई कॉलम भी हाइड है। जी हाँ दोस्तों, इसलिए मैं पूरा कंट्रोल ए करके कंट्रोल सी कर दीजिए। उसके बाद न्यू एक्सेल सीट ओपन कीजिए, यहाँ पे आप सिंपली पेस्ट कर दीजिए। उसमें क्या होगा, जो भी कॉलम वहाँ पे हाइड है वो यहाँ पे दिखाई देगी आपको।
उसमें, उसमें से आपको क्या कर लेना है, कुछ कैटलॉग आईडी यहाँ से आपको ले लेनी है, जिसका भी आपको प्रोडक्ट का price update करना है वो आपको यहाँ से ले लेना है, कैटलॉग आईडी और प्रोडक्ट आईडी, ये दोनों जैसे ही आपको यहाँ से कॉपी पेस्ट कर लेना है। मैं ये डेटा ऑलरेडी ले चुका हूँ, वो मैं आपको बता दूंगा। इस तरह से आपको एक एक्सेल, न्यू एक्सेल सीट में पेस्ट कर देना है। उसके बाद आपको चेक करना है कि उस कैटलॉग की करंट सेलिंग प्राइस क्या है, जो भी सेलिंग प्राइस है करंट वो यहाँ पे आपको एंटर कर देनी है, जैसे कि मैंने यहाँ पे कर दी है। उसके बाद मैं नई प्राइस इंक्रीज़ करना चाहता हूँ या डिक्रीज़, वो आपको डिसाइड करना है। उसके बाद न्यू सेलिंग प्राइस आपको यहाँ पे एंटर कर देनी है। उसके बाद सेम यही फॉर्मेट से आपको क्या करना है, फाइल को सेव करके टिकट रेज कर देनी है। तो चलिए दोस्तों हम डायरेक्टली जाते हैं सब meesho supplier पैनल पे, टिकट कैसे रेज करेंगे। तो चलिए दोस्तों डायरेक्टली आ जाते हैं meesho supplier पैनल पे, जहां से आपको टिकट रेज करके price update करवानी होगी। तो सबसे पहले आपको करना होगा सपोर्ट पे क्लिक, उसके बाद आपको क्लिक करना है कैटलॉग एंड प्राइसिंग पे, व्यू ऑल पे जैसे क्लिक करेंगे ना आप तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा, सॉरी दोस्तों, यहाँ पे व्यू ऑल पे क्लिक करना है। उसके बाद ये दिखा है I want to change price of a product and catalogue, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको रेज अ टिकट पे क्लिक कर देना है, जहाँ पे आपको कैटलॉग आईडी, प्रोडक्ट आईडी और सेलिंग प्राइस और ओल्ड सेलिंग प्राइस। देखिए दोस्तों जहाँ पे भी स्टार लगा है ना वो मैंडेटरी है। अगर एक से ज़्यादा कैटलॉग है, मतलब एक एसक्यू से ज़्यादा आपके कैटलॉग हैं, तो आप यहाँ पे ज़ीरो कर दीजिए, क्योंकि आपने ऑलरेडी एक्सेल सीट बना दी है, तो यहाँ पे मेंशन करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे ये मैंडेटरी दिखा रहा है इसलिए हम ज़ीरो ज़ीरो ले रहे हैं। उसके बाद आप करंट प्राइस कुछ भी लिख सकते हैं, यहाँ पे न्यू सेलिंग प्राइस भी कुछ भी लिख दीजिए, क्योंकि आपको डेटा वही देना है जो आपने एक्सेल सीट में फिलअप किया है। फिर आपको यहाँ पे टाइप कर देना है मैसेज जो आप करवाना चाहते हो, dear team please update new catalogue price as per attach details. जी हाँ दोस्तों, ये टाइप करके आप अपने हिसाब से कुछ भी लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे अटैचमेंट का ऑप्शन है, जहाँ से आप क्लिक करके डायरेक्टली वो जो फाइल आपने रेडी की है वो यहाँ पे अपलोड कर देनी है। विद इन 24 या फोर्टी आवर, 48 आवर्स के अंदर आपका कैटलॉग की price update हो जाएगी जो आपने नई अपडेट की है। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो ना तो प्लीज़ लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। आपका एक सब्सक्राइब हमें मोटिवेट करता है हमारी नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों।